आपका पहला सवाल है, सिंदु घाटी के लोग किसमें विश्वास करते थे? आपके ओप्षन है, A. मात्री शक्ति, B. कर्मकांड, C. आत्म, D. इनमें से कोई नहीं? इसका सही जवाब है, A. मात्री शक्ति आपका दूसरा सवाल है, सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुद करने का श्रेट किस वैज्ञानिक को है? आपके ओप्षन है, A. कॉप्रनिकस, B. केपलर, C. गैलिलियो, D. इनमें से कोई नहीं? इसका सही जवाब है, A. कॉप्रनिकस आपका तीसरा सवाल है, स्वच्छ भारत अभियान का बारंभ हुआ, आपके ओप्षन है, A. एक अप्रेल 2015, B. 9 दिसंबर 2014, C. 2 अक्टूबर 2014, D. 26 जनवरी 2015 इसका सही जवाब है, C. 2 अक्टूबर 2014 आपका चौथा सवाल है, सम्विधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने सम्विधान परहस्ताक्षर किये थे? आपके ओप्षन है, A. 262, B. 284, C. 287, D. 289 इसका सही जवाब है, B. 284 आपका पांचवा सवाल है, पहला लाइट वर्ब किस देश में बनाया गया था? आपके ओप्षन है, A. भारत, B. चीन, C. जापान, D. अमेरिका इसका सही जवाब है, D. अमेरिका आपका चठा सवाल है, रुद्र सागर जील कहां स्थित है? आपके ओप्षन है, A. त्रुपुरा में, B. असम में, C. उडिसम में, D. केरल में इसका सही जवाब है, A. त्रुपुरा में, आपका साथवा सवाल है, भारत के प्रथम प्रधान मंत्री कौन थे? आपके ओप्षन है, A. राजीव गांधी, B. जवाहर लाल नहरू, C. इंदिरा गांधी, D. मन मोहन सिंग इसका सही जवाब है, B. जवाहर लाल नहरू, आपका आठवा सवाल है, पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपके ओप्षन है, A. नील नदी, B. सिंधू नदी, C. जेलम नदी, D. चेनाब नदी इसका सही जवाब है, B. सिंधू नदी आपका नौवा सवाल है, सोनी की गाड़ी कौन से देश में चलती है? आपके ओप्षन है, A. जापान, B. सौधी अरब, C. अमेरिका डी, रूस इसका सही जवाब है, B. सौधी अरब आपका दस्वा सवाल है, A. लोरा की गुफाएं भारत के किस राज्य में है? आपके ओप्षन है, A. राजस्थान में, B. मध्यप्रदेश में, C. करनाटक में, D. महाराश्ट्र में आपका सही जवाब है, D. महाराश्ट्र में